लोग जो है मैंने कहा कि करीब तीन दर्जन से ज़्यादा पदाधिकारी सस्पेंड हुए और आज मैंने पूरे बिहार के अंचला धिकारी को बुलाया था आज सब को कहा है कि कोई भी सिकायत जनता का नहीं आना चाहिए नमस्कार अपने इस फोनेशन देख रहे हैं मैं हूँ आपके साथ वंधना बिहार में इंदीनों जमीन सर्वे को लेकर काफी हाकार मशा हुआ है आम जनता की परिशानियों को देखते हुए सरकार ने बड़ा निर् दिया कि गाउं कस्बो तक पहुँश करके लोगों की जो कमी है लोगों की दर्द है उसको पहली सुनिये और उसके बाद निजाद करिए हला कि बड़े-बड़े अला अधिकारीओं का रुख जो है गाउं कस्बो तक पर निकलने वाले उसे पहले उन्होंने बहुत बड़ी लिए अपने निताओं और करताओं को या रा रंग का गंशा नहीं ले करते हैं कमर में बांद करने ही चाह सकते हैं हरा तोपी ही इस भारंग करते चलना है आपको अपरादी प्रविट्टी के लोग होते हैं दिखाने के पोशेश होती है तो लगता है कि बीजेपी के वियान आने के सामने के बाद ये निर्न लिया है है उन्हें देखिए ऐसा है ना कि परतिपक्ष को अब ये लगने लगा है कि उसका सुपरा साफ होने वाला है और बहुत दीन तक जूट का खेती नहीं चलता है पहले रुजगार पर फिर विशेश राज के दर्जा पर फिर कभी दलित महला के साथ बलतकार पर लेकिन सब कुछ में रास्तिय जनता दल अपने आप में बेनकाब हो रहा है अपराद करने वाले उनके लोग बलतकार करने वाले उनके लोग तो अब उनका मनोबल गिरता जा रहा है और परतिपक्ष का मनोबल जो गिरा है उसी के लिए वो अपना नौक जूब न जाए इसके लिए ये अंतिम प्रियास कर रहा है कि अब गंचा पर रोग काहे लगाई तो वही बताएंगे कि सतरक हो रहे हैं साबधान हो रहे हैं कि कहीं जतना गरवरी में लोग पकरा रहे हैं उनका तो उनको लग रहा है कि सब बच के रहें मैंने कहा ना कि यह उनका अपना सोच है इसमें हम लोग को कुछ नहीं बोलना राजा के रूप में एलजी को बना दिया गया है जो वहां के धन संपदा को बाहर के कॉंग्रेसी और कॉंग्रेस के नेता को सर माना चाहिए एक ही देश में दो निसान दो विधान दो परधान था और 75 साल तक इन कॉंग्रेसियों ने अलगावादी तत्र और देश विरुधी ताक्तों के पैर पर जो है अपना पैर पर जुक करके देश को चला रहा गुटना टेक दिया था राहूल गांधी के अपने स्वर्गिया पिता जी स्वर्गिया दादा जी के किये हुए गल्ती पर माफी मांगना चाहिए कि हिम्मत नहीं था कि अलगावादी ताकत के खिलाफ राष्ट विरोधी ताकत के खिलाफ कुछ बोल पाता लेकिन मैं नरेंदर मोदी जी के नेतरित और अमिस साजी को धन्नवाद देता हूँ कि आपने धारा 370 रटाने का काम किया इसलिए कॉंग्रेशियों को अगर थोड़ा भी सर्म है तो चुलू भर पानी में डूब के मर जाना चाहिए अलगावादी ताकत अपने ही देश में सर उठाएगा देश विरोधी ताकत अपने ही देश में सर उठाएगा तो इसलिए जो है कॉंग्रेशियों को तो पता नहीं भग्मान भी माफ करेंगे की नहीं करेंगे मैं मुझे तो थोड़ा सक्थ है फिर भी हम पता करके बताएगे अब छोड़िये नवी सब जतना तुटपुंजिया नेता सब है उनके पास विकास की मुद्दा है नहीं तो विकास की बात क्यों नहीं कर रहे हैं आज पर्तिपक्ष में कोई भी एक नेता आप विकास का बात नहीं उठाते हैं आप कभी सोचिये जितने पत्रकार बंदू है इन लोगों ने जो समाज का जो सही मुद्दा था अब उससे भाग गए पहुँच गए भाबनात्मक बात पर तो कभी आप लोग भी इस बात को सोचिये कि अब इस देश में विकास का मुद्दा पर्तिपक्ष के पास नहीं जो भी गलत करेगा वो जेल जाएगा अभी डिसेलार गया है वहां का जिल महराज गजिकार बहुत लोग जो है मैंने कहा कि करीब तीन दर्जन से जादा पदाधिकारी सस्पेंड हुए हैं और आज मैंने पूरे बिहार के अंचला अधिकारी को बुलाया था आज 66 आये थे 12 तारिक को फिर 1500 के आसपास आएंगे फिर 19 को 1500 के आसपास आएंगे हमने सब को कहा है कि कोई भी सिकायत जनता का नहीं आना चाहिए नहीं तो जो अधिकारी जो करमचारी भरष्टाचार में या किसी भी तरीके से लिप्त पाये जाएंगे उनकी खैर नहीं है और अब निचले अस्तर पर कुछ दलाल लोग जमीन माफिया लोग कोशिस करते थे अब उनको भी पता लग गया है कि धीरे धीरे अब उनका भी खैर नहीं है ने-ने कहिए इस सब पर कोई बहुत बरी बात नहीं है नेता लोग बहुत सारी बात बोले